आपने सही देखा फ्रेंड्स, तीस से पैंतीस दिनों में दो से तीन लाख रुपए आराम से कमा सकते हैं बिल्कुल इस खेती करके। जो chapan tinda ki kheti होती है तो आप ज़रूर लगाइए, जो पैंतीस हज़ार दिनों में आराम से आप दो से तीन लाख रुपए कमा सकते हैं। नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज चप्पन टिंडे की खेती के बारे में बताएंगे। समय अवधि क्या है, अगर आप उस समय पे बुआई नहीं करते हैं तो आपको अच्छा पैदावार के साथ अच्छा मार्केट डिमांड भी नहीं मिल पाएगा। चप्पन टिंडे के उन्नत किस्म पाँच बताएंगे आपके बारे में, और साथ ही बताएंगे आपको बेसल डोज, और साथ ही बताएंगे डिस्टेंसिंग, कितने डिस्टेंस पे आपको लगाना है, आपको बेड पे लगाना है या कि सीधे आपको खेत में ट्रांसप्लांटिंग करना है। आपको साथ ही सभी डिटेल जानकारी मिलेगी इस वीडियो में, तो आप लास्ट तक ज़रूर बन के देखिएगा, तभी आप एक चप्पन टिंडे की खेती समझ पाएंगे। कब कब आपको सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है, क्या क्या उसमें बीमारियां आती है, क्या आपको आपको उर्वरक या इंसेक्टिसाइड फंगिसाइड की आवश्यकता पड़ती है जिससे कि उनमें बीमारियाँ कम लगती है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पर फर्स्ट बार विजिट किए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट टॉपिक अगर हम बात कर लेते हैं, टाइम समय सारणी क्या होती है। सबसे पहले आपको समय को ध्यान देना है, क्योंकि समय को देखकर अगर आप नहीं बुआई करते हैं तो ना ही आपको अच्छा प्रॉफिट मिल पाएगा और ना ही अच्छा पैदावार मिल पाएगा। तो सबसे पहले आपको समय सारणी लेकर बात करें तो आप अक्टूबर से लेकर दिसंबर तक इसकी बुआई कर सकते हैं। आप इस इस फसल के लिए चप्पन टिंडे के लिए आपको न्यूनतम नॉर्मल सिंचाई के मतलब नॉर्मल टेम्परेचर की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि अगर हाईली टेम्परेचर हुई तो इसमें इत्यादि बीमारियां लगती हैं। अगर नॉर्मल टेम्परेचर रही तो आपको अच्छी पैदावार मिलेगी और अच्छी मार्केट डिमांड मिलेगी, क्योंकि अगर अच्छी अगर पैदावार मिलती है तो रेट भाव इसकी आराम से बीस रुपये प्रति किलो मिल जाती है। तो इस तरीके से आपको चप्पन टिंडे की खेती करना है। दूसरी अगर हम टॉपिक पर बात कर लेते हैं, चप्पन टिंडे में बुआई से पहले डिस्टेंसिंग लाइन क्या होनी चाहिए। डिस्टेंसिंग की बात करें तो आप तीन फीट से लेकर चार फीट की आप बेड बना लीजिए। बेड पे आप मल्च की लगा लीजिए या आप प्लास्टिक लगा लीजिए। सबसे पहले मल्च लगाने से पहले आपको जो सिल्वर कलर ऊपर होनी चाहिए और जो ब्लैक कलर होती है वो नीचे होनी चाहिए, ठीक है। किस कुछ किसान भाई ऐसे होते हैं जो ब्लैक कलर ऊपर लगाते हैं, क्योंकि जो ब्लैक कलर ऊपर होती है वो प्रकाश अवशोषण करता है और आपकी फसल नुकसान हो जाएगी। अगर आपको सिल्वर कलर अगर ऊपर रही तो आपकी जो फसल है वो रिफ्लेक्शन करेगा और सीधे आपको प्रकाश पौधे की संश्लेषण भी पूरा हो जाएगा और आपकी जो प्लांट की ज़रूरत है प्रकाश की वो भी पूरा हो जाएगा, ठीक है। अगले टॉपिक आपको लेकर चलते हैं। आप तो समझ चुके होंगे कि लाइन आपको तीन फीट से लेकर चार फीट और जो प्लांट से प्लांट की दूरी है वो आपको एक फीट से लेकर डेढ़ फीट रख लेनी है, ठीक है।
आप बुआई से पहले, बेड बनाने से पहले आपको तीन से चार बार कल्टीवेटर से जुताई कर लेनी है और बेड बनाने से पहले आपको एक एकड़ में पाँच से छः टाली सड़ी हुई गोबर खाद या ऑर्गेनिक डिकम्पोजिस्ट खाद को ले लेनी है, ठीक है। बुआई से पहले अगर कंपोजिस्ट खाद की आवश्यकता पड़े, जैसे कि एसएसपी आपको ले लेनी है पचास किलो और डीएपी ले लेना है आपको चालीस किलो और एमओपी लेना है आपको बीस से पच्चीस किलो, ठीक है। इसके साथ में आपको कोई और चीज़ की आवश्यकता नहीं पड़ती। उसके बाद आपको लास्ट में आपको रोटावेटर या कल्टीवेटर की जुताई कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद अगले आप स्टेप लेकर चलिए, आप जब आपके प्लांट ट्रांसप्लांट होते हैं, मतलब तुरंत आप बुआई कर देते हैं जब मल्च पे, तब या तो आप अपने टूल बॉक्स में जमा लीजिए या तो आप डायरेक्ट अपने खेत में बुआई कर लीजिए। आपको सबसे अच्छा होगा आप डायरेक्ट अपने खेत में बुआई कर लीजिए, ठीक है। बुआई करने के पश्चात आपको तो आपको फर्स्ट सिंचाई जब आपकी प्लांट पंद्रह दिन की हो चुकी है, जब आपकी प्लांट देखिए अंकुरण हो चुका है, मतलब जो डबल पत्ते जमते हैं, तब आपको फर्स्ट सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है। बात करें अगर इसमें कुछ कीटनाशक और फंगिसाइड की, तो आपको मैनकोजेब तिरसठ परसेंट, कार्बनडाजिम बारह परसेंट जो आती है, उसको एक साथ में किसी भी इंसेक्टिसाइड को लेकर स्प्रे कर देनी है। प्रति एक ग्राम प्रति पंद्रह प्रति एक लीटर पानी में एक एम एल और प्रति एक लीटर एक ग्राम में फंगिसाइड, दोनों को एक साथ मिक्स करके आप स्प्रे कर सकते हैं। ये चप्पन टिंडा जो है वो लगातार रोपाई से 35 से 40 दिनों बाद हार्वेस्टिंग देना स्टार्ट कर देती है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर से नेक्स्ट वीडियो में नए जानकारी के साथ, नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।